Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे ये टैबलेट के बेसिक यूज़ के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके डोज के बारे में, सीखेंगे side effect, warning and contraindications detail में, और जानेंगे कि कितनों दिनों तक न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट आप ले सकते हैं और दिन में कितनी टैबलेट जो है वो आप खा सकते हैं। तो सीखते हैं डिटेल में न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट के बारे में। EXPERT LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे दवाइयों के बारे में, उनके डोज के बारे में, उनके side effect, warning and contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, वो भी सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप पर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप समझते हैं न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसा क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं, और ये एक मल्टीविटामिन टैबलेट्स है कि जिसके अंदर अलग-अलग विटामिन्स का कॉम्बिनेशन है, और स्पेशली विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और जो विटामिन बी ट्वेल्व जो हम कहते हैं उसके अंदर ये प्रेजेंट है। और ये स्पेशली जब आपके बॉडी के अंदर किसी विटामिन की कमी है या फिर उसकी डेफिशिएंसी है और उसके रिलेटेड कोई बीमारियां हैं तो उसके इलाज में न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट को यूज़ किया जाता है। अब समझ लेते हैं कि उसके अंदर कौन से अलग-अलग विटामिन है और कितनी मात्रा में ऐड किए गए हैं। तो विटामिन बी वन है उसके अंदर 10 मिलीग्राम जितना, बी टू की जिसको रिबोफ्लेविन कहते हैं वो 10 एम जी जितना है, फिर विटामिन बी थ्री की जिसको निकोटिनामाइड कहा जाता है कि वो 45 एम जी जितना है, बी फाइव की जिसको कैल्शियम और पेंटोथेनेट के फॉर्म में 50 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट में ऐड किया हुआ है, फिर बी सिक्स की जिसको पायरिडॉक्सिन कहा जाता है कि वो 3 मिलीग्राम जितना ऐड किया हुआ है, और बी ट्वेल्व की जिसको साइनोकोबालामिन कहते हैं हम वो 15 माइक्रोग्राम जितना ऐड है। मतलब कि ये विटामिन इसके अंदर ऐड है कि जिसको हम कहते हैं कि मल्टी विटामिन हो गए, कि एक से ज़्यादा विटामिन इसके अंदर प्रेजेंट है, और ये विटामिन बहुत ही यूज़फुल है। जैसे कि यहाँ पे हम पहले लेबल देख लेते हैं कि ये टैबलेट के ऊपर आप देखो तो और ये फिल्म कोटेड टैबलेट रहती है, मतलब कि ये टैबलेट आपको खाने से पहले ना ही उसको चबानी है ना ही उसको तोड़नी है, डायरेक्टली ये टैबलेट को जो है वो खानी रहती है। और, और दूसरी बात करें तो ये टैबलेट का जो लेबल आप देखो तो यहाँ पे भी उसके प्रॉपर इंग्रेडिएंट्स जो है वो लिस्टेड है, और, और न्यूरोबियन फोर्ट जो है उसका ब्रांड नेम है। और, आगे हम देखें तो उसके अंदर जो मेन कंपोजिशन है वो है बी कॉम्प्लेक्स और बी ट्वेल्व। तो इंग्रेडिएंट्स के कुछ रोल समझ लेते हैं कि बी वन क्यों इसके अंदर ऐड किया गया है। तो जो हमारे बॉडी के जो न्यूरो होते हैं उनके प्रोडक्शन के लिए ये मेडिसिन काफ़ी हेल्प करती है because B one जो है वो हेल्प करता है न्यूरोट्रांसमीटर्स के प्रोडक्शन में, और जिसके कारण हमारे जो है वो हार्ट है उसके फंक्शन अच्छे रहते हैं। जो न्यूरॉन सेल्स होते हैं कि जिसको हम न्यूरॉन कहते हैं या फिर जो नर्व सेल होते हैं उनके हेल्दी फंक्शनिंग के लिए भी ज़रूरी है। Because जो हमारा नर्वस सिस्टम होता है, हमारा जो चेता तंत्र होता है कि जिससे हमें अलग अलग सेंसेशंस पता चलते हैं, तो उसके रिलेटेड जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हमारी बॉडी में रिलीज होते हैं जिससे हमें अलग अलग संवेदनाएं होती है, तो उनके प्रॉपर हेल्दीनेस के लिए बी वन का होना ज़रूरी है और उसकी डेफिशिएंसी हो तो अलग अलग कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। उसी तरह से बी टू जो है वो क्या करता है कि जो कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट के ब्रेकडाउन में हेल्प करता है कि जिससे एनर्जी है वो प्रोड्यूस होती है। कि हमें पता है कि जो भी हम खाना खाते हैं तो उसका मेटाबॉलिज्म होने के बाद वो कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में, प्रोटीन्स के फॉर्म में और फैट के फॉर्म में होता है। तो उसको आगे ब्रेकडाउन करके उसमें से जो एनर्जी हमें लेनी है तो उसके लिए बी टू का होना ज़रूरी है, तो वो भी प्रेजेंट है ये टैबलेट के अंदर। फिर जो रिबोफ्लेविन की जो हम बी टू कहते हैं तो वो इन्वॉल्व होता है और रेड ब्लड सेल के प्रोडक्शन के, के जो हमारे बॉडी के आरबीसीज होते हैं, रक्तकण जो होते हैं, तो उनके प्रोडक्शन में और उनके ट्रांसपोर्टेशन जो होता है ऑक्सीजन का, उसमें ये टैबलेट हेल्प करती है because B to इसके अंदर प्रेजेंट है। और बी थ्री का काम होता है कि जो हमारी जो स्किन होती है, न्यूरॉन्स होती है, उनके हेल्दीनेस को मेंटेन करके रखना और साथ ही साथ जो को एंजाइम्स होते हैं उनके एक्टिवेशन में भी बी थ्री हेल्प करता है। बी फाइव की हम बात करें तो वो भी एक ज़रूरी विटामिन है कि जो सिंथेसिस में हेल्प करता है अलग अलग एंजाइम्स की, कि जो कार्बोहाइड्रेट, लिपिड एंड प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व होते हैं। कि समझो कि कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म करने के लिए जो हमें एंजाइम्स चाहिए, लिपिड के मेटाबॉलिज्म, प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म के लिए जो हमें एंजाइम्स चाहिए, उनको बनाने में हमारा ये विटामिन बी फाइव हेल्प करता है। कि अगर आप समझ लो कि आपके अंदर बी फाइव की भी कमी है तो ऐसे एंजाइम प्रोड्यूस नहीं होंगे कि जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड लिपिड का मेटाबॉलिज्म कर सके। इसके कारण क्या होगा, आपके बॉडी के अंदर जो आप कार्बोहाइड्रेट कंटेनिंग फूड फूड लेते हैं, लिपिड वाला मतलब कि जो चर्बी वाले, फैट वाले कुछ खाना लेते हैं, प्रोटीन वाले कुछ डाइट है आपकी, तो वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा या फिर उसका आगे मेटाबॉलिज्म नहीं होगा। फिर बी सिक्स जो है वो क्या करता है, जो हमारे सेल होते हैं कि जिसको हम कहते हैं रेड ब्लड सेल, जो खून के अंदर प्रेजेंट होते हैं, साथ ही साथ जो न्यूरॉन के जो सेल्स होते हैं जिसको हम नर्व्स कहते हैं, और हमारे स्किन के सेल, तो उनके हेल्दीनेस के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये विटामिन बी सिक्स। फिर ये जो न्यूरॉन्स रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स होते हैं कि जिसको नर्व डिसऑर्डर कहा जाता है, हमारे चेता तंत्र से जुड़ी बीमारी है कि जिसको न्यूरोपैथी कहा जाता है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी, तो उसके प्रिवेंशन में और उसके इलाज में भी विटामिन बी सिक्स यूज़ किया जाता है कि वो एज अ इंग्रेडिएंट ये टैबलेट के अंदर मौजूद है। फिर बी ट्वेल्व भी है कि जिसको साइनोकोबालामिन हम कहते हैं बी ट्वेल्व, तो वो प्रोडक्शन करता है ब्लड सेल का हमारे बोन मैरो के अंदर। तो आप एक कंक्लूजन देखो यहाँ पे, ऐसा विटामिन है कि जो मेटाबॉलिज्म में हेल्प करते हैं, एनर्जी प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, रेड ब्लड सेल के हेल्दीनेस के लिए, हमारे बॉडी के न्यूरॉन सेल की हेल्दीनेस के लिए। साथों साथ आप देखो तो हमारी जो न्यूरॉन्स होती है, हमारी जो नसें होती है, उनके हेल्दीनेस के लिए अगर वो कमज़ोर हो गई है तो उनकी मजबूती के लिए, उनके स्ट्रेंथ के लिए जितने भी विटामिन ज़रूरत है वो हमें ये टैबलेट में से मिलते हैं। तो यहाँ पे आप समझ लो कि अगर बी वन के आपके अंदर डेफिशिएंसी है तो प्रॉब्लम क्या होता है कि बी वन की डेफिशिएंसी से आपको एनोरेक्सिया मतलब कि भूख नहीं लगती, स्टमक एसिड जो है वो आपके पेट में कम हो जाता है कि जिससे आ, क्या होता है कि आपका जो डाइजेशन भी अच्छे से नहीं होगा और साथों साथ आपको भूख कम लगेगी, because already जो कुछ खाना खाया है वो डाइजेस्ट नहीं होगा तो सामने आपको भूख ही नहीं, भूख भी नहीं लगेगी, तो वो कुछ प्रॉब्लम होते हैं। फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे देखें तो फटीग मतलब कि थकान होती है, मेंटल डिसऑर्डर जैसे प्रॉब्लम होते हैं, पेरिफेरल न्यूरिटिस मतलब कि जो नसों की कमजोरी की जो हम बात करते हैं, न्यूरोपैथी की जो बात करते हैं, वो प्रॉब्लम्स होते हैं। तो ये सब प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं बी वन के जब आप ये न्यूरोबियन टैबलेट यूज़ करते हैं। जब बी वन की डेफिशिएंसी उसकी कमी है तो वो ये टैबलेट जो है वो पूरा करती है। Because कई बार हम क्या खाते हैं कि ऐसा खाना लेते हैं कि जो स्पेशली वाइट वीट जो होते हैं कि जैसे पॉलिश किए हुए राइस है, तो उसके अंदर से हमें ये विटामिन्स जो है वो नहीं मिलते और इसी के कारण जो है वो ये विटामिन की डेफिशिएंसी होती है। फिर बी टू की डेफिशिएंसी से हमारे जो वाउंड होते हैं वो एग्रेवेशंस मतलब कि प्रॉपर जो हमें कुछ भी इंजरी होती है और उसके बाद जो कट लग जाते हैं वो जल्दी से घाव नहीं रूजते। एज वेल एज जब हमें हमारा जो माउथ होता है उसके जो कॉर्नर्स होते हैं उसके आसपास जो है वो क्रैक्स देखने को मिलेंगे। कई बार कुछ लोगों को Mouth ulcer जैसे भी प्रॉब्लम होते हैं, तो अगर आप ये टैबलेट खाते हैं तो आपको Mouth ulcer भी आपका ठीक हो जाता है। फिर ग्लोसाइटिस का जो कंडीशन कि जिसके अंदर हमारी जो जीभ होती है कि जिसको टंग हम कहते हैं, तो टंग में जब सूजन होती है, जीभ में काफ़ी सूजन आ जाती है तो ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। आँखों में इरिटेशन होता है। फिर डर्मेटाइटिस मतलब कि स्किन रिलेटेड बीमारियाँ होती है, मतलब कि सिंपली हम कहें तो हमारे स्किन से जुड़े कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं, आँखों में इरिटेशन हो सकती है और जीभ में सूजन देखने को मिल सकती है, और कुछ घाव है तो वो अच्छे से उसका भरेंगे नहीं जल्दी से, तो वो प्रॉब्लम होते हैं बी टू की डेफिशिएंसी के, तो उसको भी पूरा करेगा ये NEUROBION FORTE TABLET. B three की डेफिशिएंसी है बॉडी में तो उसके कारण फोटो सेंसिटिविटी हो जाती है, पैलेग्रा जैसी डिसीज़ होती है कि जो भी एक, एक स्किन डिसीज़ के तौर पे हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। आपको वीकनेस मतलब कि कमजोरी आ सकती है और एनोरेक्सिया भूख कम हो जाएगी, लॉस ऑफ एपेटाइट जो हम कहते हैं, इनडाइजेशन और कि जिसको अपाचन कहते हैं, न्यूरिटिस, स्किज़ोफ्रेनिया, कन्फ्यूज़न, तो ये भी प्रॉब्लम सॉल्व करेगा ये टैबलेट। बी फाइव के डेफिशिएंसी से क्या होगा कि कई बार हमारे पैर के जो तलवे होते हैं वहाँ पे आपको जलन जैसा फील होता है कि जिसको एक बर्निंग फीट भी कहा जाता है, कि बर्निंग फीट जैसा जो है वो फील होता है कि पैरों में जो हमारे तलवे होते हैं वहाँ पे आपको जलन होती है बी फाइव की डेफिशिएंसी से, तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व होता है कि अगर आप जब न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट लेते हैं। फिर वॉमिटिंग जैसा हो रहा है, स्टमक पेन हो रहा है, फटीग, कमजोरी है आपके अंदर, तो ये सभी कॉम्प्लिकेशंस को सॉल्व करता है ये टैबलेट। बी सिक्स की डेफिशिएंसी से स्पेशली हमारे न्यूरॉन्स के ऊपर भी असर पड़ती है, इम्यून सिस्टम जो है वो वीक हो जाती है, आप कन्फ्यूज़न में रहते हैं, डिप्रेशन सा फील करते हैं, ग्लोसाइटिस हो सकता है, चिलोसिस भी हो सकता है, तो ये सभी प्रॉब्लम को ये टैबलेट सॉल्व करेगा। तो बी ट्वेल्व के कारण क्या होता है कि एनीमिया हो जाता है कि जिसको हम कहते हैं कि खून की कमी, पर्निशियस एनीमिया, आपके आरबीसी कम हो सकते हैं, डब्ल्यूबीसी कम हो सकते हैं और उसके कारण जो कुछ दूसरे कॉम्प्लिकेशन होते हैं कि जैसे आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, आपको डायरिया मतलब कि आपको दस्त हो सकते हैं, और भूख कम हो जाएगी, या फिर आपके बॉडी में गैस रहेगा, न्यूरॉन्स रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहेगी, मतलब कि नंबनेस जैसा फील होना, टिंगलिंग जैसा फील होना, मसल्स आपके वीक हो सकते हैं, चलने में प्रॉब्लम, विजन लॉस, तो ऐसे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, मेमोरी लॉस भी हो सकती है, डिप्रेशन में आप जा सकते हैं, आपका बिहेवियर चेंज हो सकता है, जैसे मेंटल प्रॉब्लम्स जो हम कहते हैं, तो वो भी सॉल्व करता है ये न्यूरोबियन फोर्ट टैबलेट। तो उसके बेसिक यूज़ हम समझ ले तो स्पेशली न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के तौर पे काम करेगा कि जब आपके बॉडी के अंदर डेफिशिएंसी है, कमजोरी है, किसी भी विटामिन्स के डेफिशिएंसी के कारण थकान रहती है, आप बार बार थक जाते हैं, तो वो सभी प्रॉब्लम्स को ये टैबलेट जो है वो सॉल्व करती है। प्रेगनेंसी के दौरान भी आप ले सकते हैं, लैक्टेशन के दौरान भी ले सकते हैं कि जब आपको बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी है कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के आपके बॉडी के अंदर कमी है, तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करेगा। फिर Mouth_ulcer को ट्रीट करेगा कि जिसको हम कहते हैं कि मुंह में जो छाले हो जाते हैं उसको भी ठीक करेगा ये टैबलेट। एनोरेक्सिया मतलब कि जो लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख कम हो जाती है, वो न्यूरॉन रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं जैसे कि नंबनेस, पेरिफेरल न्यूरोपैथी, वो सभी को ये मेडिकेशंस ठीक करती है। साथ ही साथ जो आपका माल न्यूट्रिशन है वो ट्रीट करता है और थकान जो है वो कमजोरी है, फटीग जो हम कहते हैं वो ट्रीट करेगा और भूख अच्छी लगेगी आपको ये मेडिकेशंस लेने के बाद। स्किन और हेयर इंप्रूव हो सकते हैं, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव होगा और जो नर्वस सिस्टम आपकी अच्छे से काम करेगी। तो आप समझते हैं कि ये टैबलेट को कितनों दिनों तक लेनी है, तो आप जो है वो ये टैबलेट 30 से लेकर 60 डेज़ तक ले सकते हैं कि अगर आपको बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी है तो जब तक बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी पूरी नहीं होती तब तक ये आप टैबलेट खा सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा रेगुलर आप तीन तीस दिन तक या फिर 60 डेज़ तक आप जब ये टैबलेट खाते हैं तो आपके शरीर में रही जो कमजोरी है वो दूर हो जाती है। फिर और दिन में कितने टैबलेट आप खाए, तो एक ही टैबलेट खा सकते हैं दिन में। तो ये यूजुअल मिनिमम डोज है कि अगर आपको माइनर डेफिशिएंसी है, बट समझो कि किसी को बहुत ज़्यादा सीवियर डेफिशिएंसी है तो ऐसे कंडीशन में वो दिन में दो टैबलेट भी खा सकते हैं। तो इस तरह से उसका जो है वो डेली डोज रहेगा। तो यूजुअली जो नॉर्मल कंडीशन में एक ही टैबलेट ली जाती है और वो ज़्यादा से ज़्यादा आप थर्टी डेज़ या फिर सिक्सटी डेज़ तक जो है उसको खा सकते हैं। और उसके बाद आप रिपोर्ट वगैरह करा के ऐसा लगे कि आपके अंदर से विटामिन की डेफिशिएंसी का अब पूरी हो चुकी है, कोई भी डेफिशिएंसी अब नहीं है, विटामिन की कमी नहीं है अब, तो फिर आप उसको लेना बंद कर सकते हैं। बट लंबे समय तक आप ले सकते हैं, कोई कॉम्प्लिकेशंस इतने नहीं होते कि अगर आपको ये मेडिकेशन सूट हो जाता है कि because ये एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है, आपको न्यूट्रिशंस देता है कि जो हमें कुछ फूड प्रोडक्ट्स में से जो विटामिन्स मिलते हैं, वेजिटेबल्स में से मिलते हैं, फ्रूट्स में से मिलते हैं, ड्राई फ्रूट्स वगैरह में से मिलते हैं, और जितने भी हम अलग अलग फूड लेते हैं कि वेजिटेरियन या फिर नॉन वेजिटेरियन जितनी भी आइटम होते हैं उसमें से जो हमें विटामिन्स मिलते हैं वो सभी विटामिन्स यहाँ पे आपको ये न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स में से मिल जाते हैं। तो उसके प्राइस समझ ले तो दस टैबलेट की जो स्ट्रिप आती है उसके प्राइस जो आप देखो तो दस से लेकर बारह रुपये के आसपास जो है वो होती है। और अगर आप थर्टी टैबलेट्स का स्ट्रिप खरीदते हैं तो अगर आप ऑनलाइन या ऑफलाइन परचेस किसी भी तरह से करते हैं तो वो आपको ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी फाइव के बीच में पड़ सकता है। साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो अगर आपको ये मेडिकेशन सूट नहीं करते तो आपको स्किन के ऊपर ऐसे रैशेज हो सकते हैं ये मेडिकेशन लेने के बाद, जिसको एलर्जिक रिएक्शन कहा जाता है। फिर अगर आप ओवरडोज में यूज़ करते थे तो आपको एक्यूट टॉक्सिसिटी हो सकती है कि जैसे मैंने आपको बताया कि वन टैबलेट वो भी पर डे, तो ये नॉर्मल डोज हो गया। बट आप समझो कि दिन में पाँच टैबलेट खा लेते हैं या फिर आप चार टैबलेट खा लेते हैं और वो भी रूटीन बना दिया कि आपने आज चार टैबलेट खाई, कल भी आप चार या पांच टैबलेट खाते हैं, परसों भी खाते हैं, तो उसके कारण क्या होगा, एक ओवरडोज हो जाएगा और ओवरडोज के कारण आपके बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी हो सकती है और बार बार यूरिन करने जाना पड़ सकता है, आपको डायरिया हो सकते हैं जिसको दस्त कहते हैं, या फिर आपकी नींद उड़ जाएगी कि ये देखो कि ये पर्सन रात को दो बजकर पंद्रह मिनट हुई है फिर भी वो पर्सन जाग रहा है। Because अगर आप उसको ओवरडोज में यूज़ करते हैं तो ये मेडिकेशन बेनिफिट्स देने के बजाय आपको साइड इफ़ेक्ट्स देगी। और फिर बिटर टेस्ट आप फील कर सकते हैं आपके माउथ के अंदर, नोजिया वॉमिटिंग हो जाना, स्टमक अपसेट रहना। फिर कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो ये टैबलेट को आप कब यूज़ नहीं करें कि अगर आपको ये टैबलेट लेने के बाद ऐसे स्किन के ऊपर एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे रैशेस डेवलप हो रहे हैं तो ये टैबलेट ना ले आप, because आपको आ, किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी हो सकती है तो तुरंत ये टैबलेट को लेना बंद कर देना चाहिए। फिर आपने कोई सर्जरी प्लान की है तो प्लान सर्जरी के दो या तीन वीक पहले के समझो कि आपको सर्जरी करानी है और फोर्थ वीक के अंदर, किसी भी मंथ के फोर्थ वीक में आपको जो है वो सर्जरी करानी है, तो आप ये जो टैबलेट है वो उसके दो या तीन वीक पहले से, मतलब कि फर्स्ट वीक तक ही लें, फिर बाकी का जो सेकंड वीक है, थर्ड वीक है, उसके दौरान आप जो है वो टैबलेट को ना लें। फर्स्ट वीक में आप चलो लेते हैं, because यहाँ पे फोर्थ वीक में आपने सर्जरी जो है वो आपकी प्लान की है। तो इस तरह से जो भी वीक में आपकी सर्जरी है उसके आगे के जो दो वीक निकाल के आप प्लान करें, तब तक ही ये मेडिकेशन को यूज़ करें। Because कई बार क्या होता है कि सर्जरी में कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, अगर आपको आ, ये मेडिकेशन सूट नहीं होते या फिर दूसरी कुछ कॉम्प्लिकेशन है, तो ख़ास ये ध्यान रखना है। फिर अगर कोई आपको ऐसे कुछ सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो रहे दिख रहे हैं तो ये मेडिकेशन ना लें और ज़रूर से आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को कंसल्ट करें ये मेडिकेशन को लेने से पहले। तो ऐसे ही सीखिए दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, वो भी PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो सीखे दवाइयों के बारे में डिटेल में। Android user Android app download करें या फिर nine zero one six three one two zero two zero पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। STUDY MATERIAL के लिए, TEST SERIES and courses के लिए डाउनलोड करें एप्लीकेशन PHARMAROCKS या फिर ये नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.